वास्तु के हिसाब से घर में हर चीज शुब अशुब प्रभाब डालती है इसमें हर छोटी चीजनें भी शामिल होती है आपको उता दें आम तोर पर हिंदु धर्म में लोग घर में मकडी का जाला लगना शुब नहीं मानते यह जीवन में उलजनों के बढ़ने की ओर संकेत करता है मगर इसके साथ कुछ मानताएं ऐसी भी हैं कि विशेश परिस्तिती में मकडी का दिखना शुब भी माना जाता है आईए आपको बताते हैं कि मकडी का कब दिखना होता है शुब और कब होता है अशुब आपको बता दें सुभह उठने के बाद मकड़ी यदि किसी स्थान पर उपर की ओर चड़ते हुए दिखे तो इसे अपनी तरक्की का संकेत समझीएगा अगर मकड़ी ऐसे सपने में भी दिखे तो यह अच्छा है मकड़ी के जाले में यदि आपको अपने नाम के अक्षरों की आकरती जैसे छवी दिखाई दे तो यह भी शुभ माना जाता है माना जाता है कि ऐसा देखने पर आने वाले दिनों में आपको कोई बड़ा लाव या अच्छी ख़वर मिल सकती है अगर आप मकड़ी को अपनी धुन में जाल बुनते हुए दिख हैं तो यह भी अच्छाई की ओर इशारा करता है ऐसा होने पर आपको अपने ओफिस में सफलता मिल सकती है वहाँ आपकी प्रशन सा हो सकती है ऐसा सपने में भी देखना शुभ माना जाता है आपको बता दें मकड़ी अगर आपको कहीं काट लेती है तो यह स्वास्त की द्रस्टी से भी शुभ नहीं है और जोतिश के आधार पे भी यह असुभ संकेत है माना जाता है कि ऐसा होने पर आपके किसी रिष्टेदार से आपके संभन्ध खराब हो सकते हैं अगर आपको कहीं बहुत सारी मकड़ियां दिखाई दे जाएं तो आपको सचेत हो जाने की आवशकता है ऐसा खोना इस बात का संकेत है कि कोई आपके खिलाप साजिश कर रहा है अगर कहीं आपके कपड़ों पर मकड़ी चर जाए तो समझ लीजिए कि आपको कहीं से नए वस्तर मिल सकते हैं बता दें कि आपको सपने में मकड़ी नीचे गिरते हुए देखे तो यह अच्छा शगुन नहीं है आपका कोई बहुत आप से दूर हो सकता है नेक्स नाइन स्पिरिच्वल की रपाट